Well, hello guys, welcome back to all of you. So today we have a one uh, theorem, or you can say that the one example that find the composition series for S three. S three means is a symmetric group you have, और इसके लिए आपको एक composition series बनानी है। तो S three के लिए या फिर S four के लिए हम कोई भी composition series किस तरीके से बनाते हैं, चलिए बच्चों देखते हैं। सो, इसको प्रूफ स्टार्ट करने से पहले आपको एक ग्रुप मानना होगा जो कि एक सिमेट्रिक ग्रुप है, यानी कि जो कि है S three. तो सबसे पहला काम मैं ये करने वाला हूँ कि लेट मैंने एक ग्रुप मान लीजिए बच्चों जिसका नाम है G, और वो G कैसा ग्रुप है, एक सिमेट्रिक ग्रुप है ऑर्डर थ्री का। तो let G is equal to S three be a symmetric group, be a symmetric group. और सिमेट्रिक ग्रुप के बारे में भी अगर किसी बच्चे को कोई भी कंफ्यूजन है तो सिमेट्रिक ग्रुप के ऊपर मेरा लेक्चर है, उसको अच्छे से आप देख सकते हैं, तो आपके हर एक डाउट जो है ना आपका क्लियर हो जाएगा। तो मैंने मान लिया कि G is equal to S three is a symmetric group है, और कैसा है बच्चों, symmetric group of degree three. और अगर ये थ्री डिग्री का है तो मान सकते हैं कोई ऐसा सेट होगा आ, जिसके अंदर तीन एलिमेंट होंगे। मैं मान लेता हूँ कि सेट है एस ऐसे वाला, और उसके पास तीन एलिमेंट कुछ ऐसे होंगे वन टू थ्री, ठीक है। सबसे बेस्ट जो सिमेट्रिक सेट हम लेते हैं वो यही होता है वन टू थ्री। और सबको ये भी पता होगा कि इसकी जो ओपन होगा ये जो जो उसकी, क्योंकि सिमेट्रिक सेट हमेशा किससे बनता है, फंक्शंस के कॉम्बिनेशन से बनता है। तो इसके पास जो फंक्शंस होंगे जो कि मैपिंग को शो करेंगे, तो पहला सबसे कौन होगा, आइडेंटिटी। दूसरे पास कौन होगा बच्चों, दूसरा होगा वन टू, यानी कि वन की इमेज टू, ठीक है, और थ्री की थ्री रहने वाली है। और तीसरे पे आप बनाएंगे बच्चों वन थ्री, यानी कि वन की इमेज थ्री हो जाए और टू की टू रह जाए। और या फिर आप बना सकते हैं टू थ्री, टू की इमेज थ्री और वन की वन रह जाए। या फिर आप बना सकते हैं वन की इमेज टू और टू की इमेज थ्री और थ्री की इमेज वन। या फिर आप बना सकते हैं वन की इमेज थ्री और थ्री की इमेज टू और टू की इमेज क्या हो जाए, वन हो जाए। तो ये एक सिमेट्रिक सेट होता है बच्चों जो कि S three है। तो S three is symmetric set, उस थ्री को इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। I hope so that everybody knows this thing. अब बच्चों S three है तो हमें क्या बनाना है, Composition series बनानी है ना। Composition series तब बनती है जब उसके पास उसका कोई नॉर्मल सब ग्रुप हो और नॉर्मल सब ग्रुप से एक सीरीज हम ड्राइव कर सकें। तो अब अगर S three है तो आप समझिए कि S three का जो नॉर्मल सब ग्रुप होता है वो कौन होता है, वो होता है बच्चों ए थ्री। ए थ्री यानी कि अल्टरनेटिव ग्रुप जिसको हम बोलते हैं। अल्टरनेटिव ग्रुप के बारे में अगर किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन है तो, तो भी आप मेरा जो सिमेट्रिक सेट वाला लेक्चर है उसको अच्छे से देखिए, उसमें आपको अल्टरनेटिव ग्रुप्स क्या होते हैं, कैल्विन फोर ग्रुप्स क्या होते हैं, वो सभी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखे हैं। तो बच्चों S three है और हम सबको पता है and A three, A three बोलते हैं alternative group, A three be the alternative group. और ए थ्री जो अल्टरनेटिव ग्रुप होता है वो किसका होता है बच्चों, वो इसी S three का होता है, यानी कि इसको बोलते हो आप A three be the alternative group of degree three, of degree three. तो जो थ्री डिग्री का अल्टरनेटिव ग्रुप होगा वो हमेशा नॉर्मल सब ग्रुप होगा किसका, S three का। और ए थ्री होता एक्चुअली कैसा है, ए थ्री के पास वो सारे फंक्शंस आते हैं जिनकी अल्टरनेटिव इमेज होती है, यानी कि सबसे पहला तो आई आता है, फिर जैसे अल्टरनेटिव इमेज का मतलब होता है वन की इमेज टू, टी की टू की इमेज थ्री, थ्री की इमेज वन, तो ये अल्टरनेटिव हो गए। अब जैसे आप ये लोगे वन की इमेज टू और टू की इमेज वन, आपको लगेगा सर ये भी तो अल्टरनेटिव है, बट इसमें एक से एक अलग एलिमेंट आया ना जिसमें आप शो कर रहे हो कि थ्री की इमेज थ्री, ठीक है, तो वो अल्टरनेटिव नहीं है ना, वो थ्री की इमेज थ्री शो कर रहा है। तो इसलिए ये जो सेट है वन की इमेज टू, टू की इमेज थ्री, ये एब्सोल्युटली अल्टरनेटिव्स हैं। और एक आएगा बच्चों वन की इमेज थ्री और थ्री की इमेज टू, ऐसे वाला। ओके, तो ये आपके पास क्या होगा, अल्टरनेटिव ग्रुप हो गया। ये मैं कॉमे लगा रहा हूँ, जरूरी है कॉमे लगाने आपको, सिंपली भी लिखा होता है अल्टरनेटिव ग्रुप्स के अंदर I one two three one three two, ठीक है। तो बी एस सी तक हम थोड़ा इसको समझने के लिए लगाते हैं, बट आप अभी you are in M S C तो there is no need to write out. So uh, मैंने अभी आपको बताया कि we know that सबसे जो अच्छी बात हमें पता है वो ये होती है कि जो अल्टरनेटिव ग्रुप होते हैं ना, जैसे ए थ्री होता है, ये डेफिनेटली नॉर्मल सब ग्रुप होता है किसका, S three का। तो एक बात अपने को पता चल गई। और अगर मैं बात करूं इसके ऑर्डर की, तो ऑर्डर होता है किसका, ए थ्री का, that must be equal to three factorial by two, यानी कि ये बन जाएगा थ्री। तो फिर S three का ऑर्डर क्या होता है दोस्तों, अगर मैं S three के ऑर्डर की बात करूं तो you know this thing कि जो ऑर्डर ऑफ S three होता है ये डेफिनेटली होता है थ्री का फैक्टोरियल, और थ्री का फैक्टोरियल कितना होता है बच्चों, सिक्स। तो आप देख सकते हैं इसके पास सिक्स एलिमेंट है और इसके पास ओनली थ्री एलिमेंट है, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गया, इसका नॉर्मल सब ग्रुप बन गया। अब दोस्तों जब हमने बना लिया तो हमें क्या बनाना है, हमें तो एक नॉर्मल सीरीज कंस्ट्रक्ट करनी है ना। तो देखिए नॉर्मल सीरीज भी बन गई ना, तो हम क्या करते हैं, टेक जी को हमने क्या लिया था, इक्वल टू S three, कोई प्रॉब्लम नहीं है, G is equal to S three, और इसको इक्वल टू आप ले लेते हैं जी नॉट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो जी वन है उसको आप मान लीजिए क्या है, ए थ्री, यानी कि जो अल्टरनेटिव ग्रुप के बराबर है। और जो जी टू है उसको मान लेते हैं आई, ऐसे भी लिख सकते हो, और I simply आप E as a generated set बना के ई भी लिख सकते हो। So since G is equal to क्या लिया आपने, G naught, that is equal to what, that is equal to S three, और S three में प्रॉपरली कंटेन कौन कर रहा है, A three, am I right here. और ए थ्री वैसे इक्वल टू किसके है, जी वन के, जो आपने लिया है। और जी वन में प्रॉपरली कंटेन कौन कर रहा है, जी टू, जो कि किसके इक्वल टू है, that is equal to I. Okay, that is your equation number one. और एंड अब आप देखिए जो जी वन है ये नॉर्मल सब ग्रुप है जी नॉट का, क्योंकि जी वन किसके बराबर है बच्चों, जी वन है इक्वल टू ए थ्री, और ए थ्री S three का नॉर्मल सब ग्रुप होता है। और इसी सीरीज में आप देख सकते हैं कि जो जी टू है जो कि खाली है, that is also normal sub group of what, that is normal sub group of G one. Okay, so hence हमारी जो Theorem है, हमारा जो पार्ट है वो प्रूव हुआ। Hence prove Hence proved the equation number one is a normal series. ये हमारे पास क्या बन गई, नॉर्मल सीरीज बन गई। बट हमें तो composition series बनानी है ना, तो composition series के लिए एक दूसरी बात और एग्जिस्ट करती है जिसमें हमें क्वोशेंट ग्रुप क्या दिखाने होते हैं, क्वोशेंट ग्रुप सिंपल दिखाने होते हैं। तो इसके जो क्वोशेंट ग्रुप बनेंगे वो क्या बनेंगे, एक तो बनेगा बच्चों G naught by G one पहला। तो इसके अगर मैं ऑर्डर की बात करूं G naught by G one के, तो क्या लिखोगे आप, order of G naught by order of G one. Order of G naught क्या है, यानी कि S three का ऑर्डर क्या है सिक्स, और ए थ्री का ऑर्डर क्या था थ्री, तो आंसर कितना आया टू। सिमिलरली दूसरा जो आ, हमारा फैक्टर ग्रुप बनेगा, जो क्वोशेंट ग्रुप बनेगा, वो बनेगा G one by G two. अगर मैं इसके ऑर्डर की बात करूं, देखो ये बनेगा order of G one by order of G two. अब जी वन का ऑर्डर कितना है थ्री और इसका ऑर्डर कितना है वन, क्योंकि ये तो आइडेंटिटी वाला सेट था, तो आंसर कितना है थ्री। अब दोनों क्या है, दोनों के दोनों क्या कौन से नंबर आए हैं, दोनों के दोनों आए हैं बच्चों प्राइम नंबर। और जो भी जिस भी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम नंबर होता है वो हमेशा क्या होता है, वो सिंपल होता है। So we know that a group of prime order is always simple. You can write out, we know that group of prime order is simple. तो प्राइम ऑर्डर का ग्रुप हमेशा क्या रहता है, हमेशा ही सिंपल रहता है। इसका मतलब हमारे पास जितने फैक्टर ग्रुप बने वो सिंपल आए। That implies आपका जो G naught by G one है या फिर आपका G one by G two है, ये सारे के सारे क्या आ गए, सिंपल आ गए। तो दोनों बातें आपने प्रूव कर दी। यहाँ से आपने इसको नॉर्मल सीरीज बना दिया, यानी कि पहली बात नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट कर गया, दूसरी बात ये सिंपल आ गया। तो इसका मतलब ये जो आपकी इक्वेशन नंबर वन है ये कैसी है, ये एक composition series हो गई। ओके, तो ये आपका एग्जाम्पल था, बहुत ईजी सा था और हमने इसको इजीली प्रूव भी कर दिया। Okay, so let's see guys.